Hello friends, welcome to twistinkitchen. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी idli की रेसिपी जो इंस्टेंट भी है और हेल्दी भी है। आप देख रहे हैं ये कितनी कलरफुल है। तो ये इसे बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है green mung और curry leaves. तो ये दोनों ही बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट्स है। मूंग जो है उसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, फाइबर होता है, फोलेट्स, मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन ये सब बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो ये एक ओवरऑल सुपर फूड है। इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम ज़्यादा रहता है तो ये आपका ब्लड प्रेशर लोअर करता है और ये वेजिटेरियन के लिए तो प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स है। इसमें फाइबर और प्रोटीन बहुत ही ज़्यादा रहता है और एंटीऑक्सीडेंट्स भी रहता है, तो ये ब्लड शुगर लेवल जो है उसे मेंटेन रखता है। तो इसे डायबिटीज़ वालों को तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए अपने खाने में। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप भिगोया हुआ मूंग, जिसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखा है। और यहाँ पर मैंने चार से पाँच टेबलस्पून सूजी लिया था और इसे दही के साथ भिगो कर रखा है। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर दस से पंद्रह curry leaves लिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। यहाँ पर मैं धनिया दिखाना भूल गई हूँ, लेकिन मैंने पिसते वक्त इसमें धनिया भी ऐड किया है। आप चाहे तो स्पिनच भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट्स है। अब हम इसका बैटर बना लेंगे। तो इसका बैटर बनाने के लिए मिक्सचर जार में हम इन सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये जो idli है वो बहुत ही हेल्दी रहती है और ये बहुत ही जो डाइजेशन है उसका बहुत ही इजीली हो जाता है। तो ये breakfast के लिए तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर मैंने नमक ऐड किया है और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा पानी की ज़रूरत है तो पानी ऐड कर देंगे और अगेन इसे हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए हमारा अच्छा सा थिक बैटर रेडी है। तो इसे अब हम बाउल में निकाल लेते हैं और जो हम सूजी का मिक्सचर है वो इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इसे ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप चाहे तो इसमें सूजी अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन मुझे सूजी बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो मैंने इसमें ऐड किया है। तो ये देखिए कितनी कलरफुल दिख रही है, है ना, अच्छा ग्रीन कलर। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च और दो पिंच के अराउंड बेकिंग सोडा, ताकि जो हमारा बैटर है वो अच्छा फ्लफ़ी हो जाए और जो हमारी idli है वो बहुत ही सॉफ्ट बनकर आए। क्योंकि इसे हम इंस्टेंट बना रहे हैं तो इसमें हमें सोडा ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए हमारा बैटर रेडी है और यहाँ पर मैंने idli की ट्रे को ग्रीस कर लिया है और इसमें अब हम हमारा जो बैटर है वो ऐड कर देंगे।
तो इसी तरह से हम सारी idli की ट्रे को बैटर से फिल कर लेते हैं। और मैंने यहाँ पर मेरा स्टीमर जो है वो भी पानी के साथ बॉईल करने के लिए रख दिया था। और इसमें हम हमारी idli की ट्रे को रख देंगे और इसे कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे। तो 15 मिनट के बाद ये देखिए कितनी अच्छी हमारी idli जो है वो बनकर रेडी हुई है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आया है और अच्छी तरह से ये फूली भी है और ये बहुत ही सॉफ्ट है। तो यहाँ पर मैं आपको एक दिखा रही हूँ, ये देखिए ये कितनी सॉफ्ट है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कर देना। आप इसे दही के साथ या फिर कोकोनट चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर इसे ज़रूर करना और ऐसे ही हेल्दी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching video. See you soon again with new healthy recipe. Till then, bye bye.